नमस्कार फ्रेंड्स आप सभी गार्डेन लवर्स वा प्रकृति प्रेमियों का आपके ही चैनल गार्डेन सिक्रेट्स में हार्दिक स्वागत है आज का वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग है क्योंकि मैं आपको गुलाब की चार विराइटिस के बारे में बताऊंगा तो देखिए पूरा वीडियो अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लेजिए जैसे कि मैं आगे गुलाब की और विराइटिस को दिखाता रहूँगा अपडेट देता रहूँगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए तो आएए शुरू करते हैं वीडियो यह जो गुलाब आप देख रहे हैं यह बाई कलर में है जैसा कि आप देख रहे हैं यह इसका बर्ड है और इसमें बहुत ही आकरशक और सुन्दर बाई कलर के फूल आते हैं इसको मैंने आठ इंच के गमले में लगा के रखा है और य इसके बड़ यूनियन से देखिए कितनी अच्छी सुट्स आ रहे हैं बैसल सूट्स और मैं इसमें काटे बहुत प्रैंड्स और इसके लेक्षक को देखिए तो लिपसिसके ब्राउड है ग्रीन है और हल्दी भी हैं तो देखिए इसकी खूबश्यूरती का नजारा लीजे गुलाब है यह वाइट कलर का गुलाब जो की बहुत ही ब्यूटिफुल और आकर्शक है और इसमें आप देखिए मिठी मिठी फ्रेगरेंस होती है बड़ी स्वीट फ्रेगरेंस इसमें होती है और इसके लीफ्स देखिए काफी ग्रीनरी है इसमें यह देखिए क्लस्टर में बड़्स आ रहे हैं और यह देखिए जब यह उप लगी हो रहा था तब कहीं है जीए वाइट कलर दोस्तों सांती का प्रतिक होता है और इसको देखने से मन को बहुत सांती मिलती भी है यह वाइट कलर का गुलाब है और यह देखिए यह स्ट्राइब रोज है और अभी यह पूरा खुला नहीं है लेकिन एक दू दिन में खुल जाएगा और इसकी जो ओपनिंग है बहुत ही सांदार होती है जैसा कि आप देखी रहे हैं और इसमें भी खुसबू आती है ka fruity fragrance होती है इसमें यह इसकी और भी berds आप देख सकते हैं और इसका मैं यह देखा दिन आपको berd grafting area नीचे से έ, da peng देख सकते हैं कि कुछ सकर भी आपको दिख रहे है और कुछ healthy suits भी आ रहे हैं तो इसका भी overall growth बहुत अच्छा है इसकी ID में बताऊंगा और ये तो देशी गुलाब है दोस्तों ये शुरुवात में पिंक में खिलता है ओपन होता है और जैसे जैसे इसका एज बढ़ता है फ्लावर का वैसे वैसे ये गम प्यूर वाइट हो जाता है और गुलाब तो में ऐसा आते रहते हैं ऐसा नहीं की ठंडी में आते हैं गर्मी बरसाथ हर समय आते हैं तो अपर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें लिए जैसे कि मैं नए नए गुलाब के बारे में जानकारी देता रहूंगा और आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा आप वीडियो देख पाएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और आज के लिए बस इतना ही दोस्तों फिर एक नया वीडियो लेके मैं हाजिर होंगा तब तक के लिए धन्यवाद वीडियो देखने के लिए शुक्रिया